हेलो दोस्तों welcome to our YouTube channel Pande ke Funde. दोस्तों, आज मेरे पास मेरा एक दोस्त उसकी एक तकलीफ़ लेके आया है। तो आइए देखते हैं उसकी क्या तकलीफ़ है।
हेलो मित्र, मैंने दसवीं पास कर ली है, लेकिन मुझे कुछ भी पता नहीं है कि मैं आगे क्या करूँ। मैं भविष्य में किस दिशा में जाऊँ? क्या मुझे तुम अप, मुझे मेरे भविष्य की दिशा बता सकते हो कि मैं क्या करूँ ताकि मुझे मेरा सही मार्ग चुन सकूँ?
कोई दिक्कत नहीं है मित्र। अपने भविष्य को चुनने के लिए तुम्हें कुछ कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। मैं सरल भाषा में तुम्हें समझाता हूँ। अपना भन, अपना भविष्य एक कंफ्यूज्ड मेज़ की तरह बटा हुआ है, जिसमें कि एक गलत रास्ता हमारा पूरा गेम बिगाड़ सकता है। समझ रहे हो? हमारे भविष्य में हमें ये डिसाइड करना ज़रूरी है कि हमारी गोल्स क्या है, हमारा करियर क्या होना चाहिए, हमारा स्किल्स क्या है, हमारी डेवलपमेंट क्या है, हमारा प्लान क्या है, हमारे में टैलेंट क्या है, हमारी प्रोग्रेस क्या है और हमारा एम्बिशन क्या है। और इन सब चीज़ों के बेसिस पे आप अपना पाथ चुन सकते हैं कि आपको नेवी की साइड जाना है, आर्किटेक्चर करना है, सीए करना है, एमबीए करना है, होटल मैनेजमेंट करना है, इंजीनियरिंग करना है, मैनेजमेंट करना है, एग्रीकल्चर करना है या डिज़ाइनिंग करना है। अब हमारे गोल को डिसाइड करने के लिए हमें पहले एक पेन और एक पेपर को लेना पड़ेगा। उस पर हमें एक चेकलिस्ट बना के लिखना पड़ेगा कि हमारे गोल क्या हैं, हम उसके लिए किस तरह से प्लान कर रहे हैं, उसके लिए हम क्या क्या काम कर रहे हैं। उस उस गोल पे अड़े रहना सबसे बड़ी चीज़ है दोस्तों। कभी भी अपने गोल से हटना नहीं चाहिए और फिर अपने गोल को अचीव करने का पूरा हंड्रेड परसेंट प्रयास करें। अब अलग अलग लोगों की अलग अलग हॉबीज़ होती हैं।
अब मुझे क्या करना चाहिए मित्र? इस लिस्ट से मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। क्या तुम मुझे समझाओगे कि मैं ये क्या करूँ?
कुछ लोगों के इंटरेस्ट स्टैम्प्स को कलेक्ट करने में होते हैं, कुछ लोगों के वीडियो गेम्स खेलने में होते हैं, कुछ लोग एडवेंचर की साइड बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, जैसे कि नेचुरल प्लेसेस जैसे ट्रैकिंग करना, वाटर स्पोर्ट्स करना, बीचेस पे जाना, स्विमिंग करना। कुछ लोगों को गाना गाना बहुत पसंद है, कुछ लोग जादू दिखाते हैं, कुछ लोग नाच गाना करते हैं।
अब ये तो हो गए इंटरेस्ट्स। ये सब हमारे गोल के पैरेलल ही चलने चाहिए, ना कि हम इसे अपनी परमानेंट ऑक्यूपेशन बनाएँ। हमारा सब्जेक्ट बैकग्राउंड क्या है, हमें किस सब्जेक्ट में ज़्यादा इंटरेस्ट है, हमें किस सब्जेक्ट में ज़्यादा मज़ा आता है, वो भी एक बहुत ही मेन विषय है। अगर किसी को केमिस्ट्री में इंटरेस्ट है तो वो लेबोरेटरी खोल लेता है, फिज़िक्स में इंटरेस्ट है तो वो एक फ़िज़िक्स की लेबोरेटरी खोल लेता है, बायोलॉजी में इंटरेस्ट है वो एक बायोलॉजी की लेबोरेटरी खोल लेता है। किसी को मैथमेटिक्स में इंटरेस्ट होता है तो वो लेक्चरर बन सकता है और ऐसे कई अनेक करियर ऑप्शंस हैं जिसकी वजह से वो जा सकता है। फिर एक बहुत ही अर्जेंट चीज़ जो है स्किल्स एंड एबिलिटीज़। कुछ लोगों को आ, बात करने में बहुत मज़ा आता है, कुछ लोग बात बहुत अच्छे से कर लेते हैं, कुछ लोगों की कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी होती है, कुछ लोग कंप्यूटर में बहुत माहिर होते हैं, सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, जावास्क्रिप्ट, इन सब चीज़ों में कुछ लोगों को अत्यंत नॉलेज होता है, बहुत ज़्यादा नॉलेज होता है, जो कि लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल है। कुछ लोग प्लानिंग और ऑर्गेनाइजेशन में बहुत अच्छे होते हैं, कुछ इवेंट मैनेजमेंट में बहुत अच्छे होते हैं, कुछ लीडरशिप बहुत अच्छे से संभालते हैं, कुछ लोगों के पास नेगोशिएशन स्किल्स बहुत अच्छी होती है। नेक्स्ट, हमारी पर्सनालिटी ट्रेट्स हम जो डिनोट करती है कि हम अकेले काम करना पसंद करते हैं या ग्रुप के साथ काम करना पसंद करते हैं, हम सेल्फ मोटिवेटेड है कि नहीं, हमारा काम की ओर जुनून कितना है, हम कितनी देर काम करते हैं, कितने जुनून से काम करते हैं और हमारी कितनी एनर्जी लगाते हैं, वो भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। और एंड में हमें करियर ऑप्शंस डिसाइड करने पड़ते हैं कि हमें मैनेजिंग मैनेजर बनना है, इंजीनियरिंग करनी है, टीचर बनना है। हर आदमी के एक एक ड्रीम होता ही है। कुछ कुछ लोगों को एक स्पोर्ट्स कार खरीदना बहुत पसंद है, कुछ कुछ लोग तीर्थ यात्रा पे जाना चाहते हैं, पिलग्रिमेज करना चाहते हैं, कुछ कुछ लोग समाज सेवा करना चाहते हैं आदि।
अच्छा मित्र, तुमने ये बात तो बहुत अच्छी बताई, लेकिन अभी मैंने दसवीं पास करी है तो अब आगे मैं साइंस सब्जेक्ट लेके मैं क्या कर सकता हूँ? क्या तुम मुझे इसकी जानकारी दोगे?
मित्र, साइंस सब्जेक्ट आसान नहीं है। साइंस सब्जेक्ट में खुद में ही दो ब्रांचेस बटी हुई है, बायोलॉजी ब्रांच और मैथमेटिक्स ब्रांच। बायोलॉजी ब्रांच में तो तुम भली भांति जानते होगे कि बायोलॉजी लेने पे हम डॉक्टर बन जाते हैं और मैथ्स लेने में हम इंजीनियर बन जाते हैं। तो अगर आप बायोलॉजी लेते हैं तो आप एमबीबीएस कर सकते हैं।
बी एच एम एस कर सकते हैं, फार्मेसी कर सकते हैं और साइकोथेरेपी कर सकते हैं। अगर आप पी सी एम यानी मैथमेटिक्स लेते हैं तो आप इंजीनियरिंग कर सकते हैं, बी एस सी कर सकते हैं, बी सी ए कर सकते हैं और बिजनेस भी चालू कर सकते हैं।
अच्छा मित्र, और अगर मैंने कॉमर्स सब्जेक्ट लिया तो मैं क्या कर सकता हूँ?
कॉमर्स सब्जेक्ट लेने में भी काफ़ी एडवांटेजेस हैं। अगर तुम कॉमर्स सब्जेक्ट लेते हो तो तुम बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन कर सकते हो, चार्टेड अकाउंटेंट बन सकते हो, तुम कॉमर्स में बैचलर कर सकते हो, बैचलर अचीव कर सकते हो, तुम एनिमेशन एंड ग्राफिक्स तक में भी जा सकते हो।
और अगर मैंने आर्ट्स लिया तो मैं क्या करूँगा? क्या तुम मुझे इसके बारे में बताओगे मित्र?
अगर तुमने आर्ट्स लिया तो तुम लॉ लॉ कर सकते हो, तुम वकील बन सकते हो और तुम आर्ट्स में बैचलर भी कर सकते हो, तुम पॉलिटिकल साइंस में बैचलर कर सकते हो, बैचलर अचीव कर सकते हो, बैचलर इन ज्योग्राफी कर सकते हो, बैचलर इन हिस्ट्री कर सकते हो, साइकोलॉजी कर सकते हो, एक्सेट्रा। अगर तुम्हें अभी भी कंफ्यूजन है कि मुझे एग्जैक्टली करना क्या है तो मैं तुम्हें ये बता दूं कि ऐसे और भी कई सारी चीज़ें हैं जो तुम तीनों स्ट्रीम्स में से जो भी स्ट्रीम चूज़ करोगे उसमें कॉमन होगी ही होगी। जैसे अगर तुम बिजनेस करना चाहते हो तो चाहे तुम उसके लिए आर्ट्स लो, कॉमर्स लो या साइंस लो, तुम तीनों में बिजनेस चालू कर सकते हो डिपेंडिंग अपॉन your interests. तुम बैचलर इन एडवर्टाइजिंग कर सकते हो, बैचलर इन रिटेल मैनेजमेंट कर सकते हो, पब्लिक रिलेशंस कर सकते हो, journalism and mass communication, hotel management, event management, graphics design, travel and tourism etcetera.
ठीक है मित्र, तुम्हारी इन्फॉर्मेशन बहुत यूज़फुल थी। मैं तुम्हारे चैनल को सब्सक्राइब करूँगी, लाइक करूँगी और शेयर भी करूँगी। बहुत बहुत धन्यवाद मित्र, तुमने मुझे इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन देने के लिए।
बाय.
धन्यवाद मित्र।